तो बहुत बहुत स्वागत है एक बार जोरदार तरीके से हमारे देश के जितने भी AFCAT aspirant है, बिल्कुल Exam डन हो चुका है, बेसब्री से रिजल्ट का इंतजार है, रिजल्ट जल्द आ जाएगा। बट रिजल्ट से पहले एक स्पेशल वीडियो बनाई थी आपके लिए, जिसमें मैंने आपके कट ऑफ का एनालिसिस दिया था। कट ऑफ एनालिसिस देने के क्लियर कट मेरे दो उद्देश्य थे। पहला, कट ऑफ के आधार पर अगर आप उतना स्कोर कर पा रहे हैं जो कि आपसे बेहतर कोई नहीं जानता है, तो आप एग्जैक्टली अपने एसएसबी के प्रिपरेशन पे फोकस करें, क्योंकि वहाँ के स्कोर से आप बिल्कुल मेरिट इन होंगे। बहुत टाइम बच्चे डेमोरलाइज भी हो जाते हैं AFCAT के Exam में, सर कि मेरा रिटर्न बहुत अच्छा नहीं गया तो क्या सर एसएसबी करने के बाद भी मैं मेरिट आउट हो जाऊंगा? तो बच्चा ऐसा नहीं है, आपका रिटर्न का स्कोर जो होना था वो हो गया, बट AFCAT के एसएसबी में आप अपने स्कोर को और बेहतर कर सकते हैं और अपने उस स्कोर के माध्यम से रिटर्न स्कोर सरप्लस करते हुए फाइनली मेरिट का हिस्सा बन सकते हैं। सेकंड कैंडिडेट जिन्होंने Exam दिया और वो कट ऑफ तक भी नहीं मीट कर पा रहे हैं, उनके लिए मैंने कहा था स्ट्रांगली भाई AFCAT 2 के प्रिपरेशन में लग जाओ, क्योंकि जितना जल्द लगोगे उतना ज़्यादा फायदा है। टेक्निकली देखा जाए तो मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, तो आपके पास टेक्निकली फाइव मंथ हैं और वाकई में एक फोकस्ड प्रिपरेशन चाहिए। अगर आप रियली 200 प्लस स्कोर ले जाना चाह रहे हैं तो आपको एक सिस्टमैटिक पढ़ाई की बड़ी ज़रूरत है। इन सब के बीच एक बड़ा भ्रम और भी रहता है कि सर AFCAT के आखिर हमारे कितने चांसेस अभी बचे हुए हैं। तो चलिए आज चांस को भी डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट अपॉर्चुनिटीज़ मैंने आपको बता ही दी है और ज़बरदस्त प्रिपरेशन में लगना है आपको, इसकी भी बातें करेंगे। तो चलिए तेजी के साथ शुरू करते हैं मेरे सभी AFCAT स्पेशल बच्चों के लिए। Are you eligible for the AFCAT 2 2024? आखिर आपके कितने अटेम्प्ट्स बाकी हैं फॉर the AFCAT examination? ये बड़ा प्रश्न है, अक्सर इसमें बहुत सारे मिथ आते हैं। तो चलिए आज इस पे एक डिटेल्ड में क्लैरिटी करते हैं कि क्या-क्या चीज़ें हैं और कैसे हैं। तो सबसे पहले एज एलिजिबिलिटी के AFCAT 224 की हम बात करना शुरू करें तो फ्लाइंग मोटा मोटा जो हमारा AFCAT two oblique twenty four entry के लिए एज का criteria है 20 से 24 साल, तो बिल्कुल प्रॉपर रिपोर्ट है जो कि अपडेटेड है आपके नोटिफिकेशन में। बट टेक्निकली 2 जुलाई 2001 से 1 जुलाई 2005 अगर पर्टिकुलर आपकी डेट ऑफ बर्थ ये है तो बिल्कुल आप एलिजिबल हैं AFCAT 224 में अप्लाई करने के लिए। मैं फ्लाइंग कोर की बात कर रहा हूँ, ध्यान से डेट ऑफ बर्थ देख लीजिए। पहले लिए अगर ग्राउंड ड्यूटी की बात करें, चाहे वो टेक्निकल हो या फिर नॉन टेक्निकल हो, दोनों ही केस में मोटा मोटा 20 से 26 साल है, जो कि काफ़ी अच्छी डेट ऑफ बर्थ है। यहाँ पे अगर आप ध्यान से समझे तो यही 2 जुलाई 1999 से 1 जुलाई 2005 फाइनल जो देखें तो इसमें इन्होंने जो है 1 जुलाई 2005 रखा हुआ है। तो ये criteria आपका एज का है जो कि ग्राउंड ड्यूटी के लिए है और फ्लाइंग के लिए AFCAT 224। बट यहाँ तो बात नहीं खत्म होती है, आगे का भी समझना ज़रूरी है। तो पहले फटाफट अगर ये है तो आप बिल्कुल तैयारी में लग जाइए और ज़बरदस्त तरीके से MKC आपकी मदद करेगा। MKC लर्निंग ऐप नहीं डाउनलोड किया तो फटाफट करिए, ऑनलाइन भी ज़बरदस्त तैयारी है और offline best campus, best teacher, बिल्कुल फोकस्ड पढ़ाई और शत प्रतिशत गारंटीड आपको स्कोर 200 प्लस लाएंगे। बस एक वादा करिए कि MKC के साथ छोड़ करके रेगुलरिटी के साथ अगले पाँच छः महीने ईमानदारी से पढ़ाई करेंगे आप। पहले लिए आ जाते हैं, मोटा मोटा फॉर फ्लाइंग देख सकते हैं। अगर 2 जुलाई 2001 से लेकर 1 जनवरी 2002 तक है तब तो आपके एक चांस और है। इस चांस के बाद भी जो AFCAT 2 आपका 24 है।
अगर आपका यही एक जुलाई 2002 हो जाता है, दो जनवरी दो, दो जनवरी 2002 से लेके, तो दो चांस हैं। वही दो जुलाई 2002 से देखें, एक जनवरी 2003, छः छः महीने का एग्जैक्ट इंक्रीमेंटल आप देखें, दो जुलाई फिर दो जनवरी, एक जनवरी एक जुलाई, फिर दो जनवरी के बाद फिर से दो जुलाई, फिर यहाँ एक जुलाई के बाद एक जनवरी, तो छः छः महीने का आप देखते चले जाएं। और आपका एज दो जनवरी 2005 से आपका एक जुलाई 2005 तक का एनालिसिस मैंने आपको यहाँ पे दे रखा है। अगर डेट ऑफ बर्थ का क्राइटेरिया इस तरह से आप मीटअप कर रहे हैं तो बिल्कुल आठ अटेम्प्ट हैं आपके पास यहाँ तक जाने के लिए। तो एक बार ध्यान से देखिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जिससे आपको अपनी अपॉर्चुनिटी के विषय में किसी और से ना पूछना पड़े। और वहीं अगर हम ग्राउंड ड्यूटी की बात करें, टेक्निकल नॉन टेक्निकल, तो देख सकते हैं दो जुलाई 1999 से एक जनवरी 2000, एक जुलाई अगर 2000 था तो एग्जैक्टली वो तो आपका क्लियर ही था कि आपके पास एक चांस थे। फिर इसी क्रम में आप देखते चले जाइए क्रम, और यहाँ तक आपके पास ग्यारह अपॉर्चुनिटी आ जाती है एक जनवरी 2005 तक। तो देख लीजिए इसके अनुसार कितने ऑप्शन या कितनी अपॉर्चुनिटीज़ आपके पास है, इसका प्रॉपर स्क्रीनशॉट भी ले लीजिए। Now AFCAT preparation के लिए जैसे मैंने कहा कि एग्जैक्टली AFCAT के स्पेशल बैचेस के लिए, स्पेशल प्रिपरेशन के लिए MKC के साथ जुड़िए। ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों ही प्लेटफॉर्म पे हम कमाल कर रहे हैं और स्पेशल बैचेस देते हैं, बिकॉज देखिए आपका रीजनिंग पार्ट है, आपका अर्थमेटिक पार्ट है, आपका इंग्लिश पार्ट है और आपकी स्टैटिक जी के पार्ट है, और उसका स्पेशलाइज्ड एंड फोकस स्टडीज़ मिलना आपको बहुत ज़रूरी है। और मैं बड़े गर्व से कहता हूँ कि AFCAT स्पेशल ऑनलाइन हो या ऑफलाइन हो, देश में केवल Major Kalshi रन करता है। तो बिल्कुल उठाइए फ़ोन, करिए call nine six nine six double three double zero double three. सभी प्रोफेशनल्स भी जुड़ सकते हैं क्योंकि ऑनलाइन ऑप्शन है तो कोई दिक्कत का बात नहीं है। और AFCAT एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है जो साल में दो बार आपके सामने होती है, तो बिना देरी किए आप इससे जुड़िए। बाकी कोई भी और क्वारीज हो तो बिल्कुल मैं आपको अपडेट करता रहूँगा। फ्लाइंग की बात करें तो क्वालिफिकेशन को लेके भी मत कंफ्यूज हुआ करें, बिल्कुल क्लियर कट बोलने वाला हूँ। बैचलर डिग्री आप किसी भी स्ट्रीम में किया है आपने और सिक्सटी परसेंट है और टेन प्लस टू में मैथ फिजिक्स से फिफ्टी परसेंट है, तो आप एलिजिबल हैं फ्लाइंग ब्रांच के लिए। तो आज से कन्फ्यूज़न खत्म कर दीजिएगा कि फ्लाइंग के लिए सर केवल साइंस स्ट्रीम वाले नहीं, ग्रेजुएशन आपका सिंपल बैचलर्स में है, आप कॉमर्स किसी भी स्ट्रीम से आपने कर रखा हो, आप एलिजिबल हैं। बाकी बी बी टेक वाले तो आज़ाद हैं हर जगह। ग्राउंड ड्यूटी टेक्निकल की बात करें तो सभी स्ट्रीम के कर सकते हैं, बट कैटेगरी तो दो ही है, एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग इलेक्ट्रॉनिक्स का पार्ट है अपना और एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग जो है मैकेनिकल का है। सिंपल आपका बीटेक में जो होना चाहिए वो सिक्सटी परसेंट की यहाँ पे डिमांड है। अगर आपका सिक्सटी परसेंट है बीई में तो आप ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी है। जितने भी हमारे बीटेक एस्पिरेंट हैं, आई थिंक इससे बेहतर अपॉर्चुनिटी कुछ हो ही नहीं सकता, इससे बेहतर एक्सपोजर कुछ हो ही नहीं सकता, तो आप सब जाएँ। पहले फ्लाइंग के बाद जो चिंता रहती है मेरे सिंपल ग्रेजुएट बच्चों की, बी बीटेक वाले तो हर जगह एलिजिबल है, वो आता है आपका AFCAT entry ground duty non technical administrative and logistic. Simple है, इसमें भी किसी स्ट्रीम से सिक्सटी परसेंट हो आपका, बस आप एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए। हाइट को लेके भी मत डरा करिए, एक सौ सत्तावन दशमलव पाँच सेंटीमीटर और फीमेल एक सौ बावन, मतलब one fifty seven point five centimetre and one fifty two centimetre, बड़ी ही जेन्युइन हाइट है। इतना हाइट सबका अमूमन रहता है, जिसको भी लेकर डरने की जरूरत नहीं। अकाउंट्स में हाँ, कॉमर्स में आपका सिक्सटी परसेंट, मतलब कॉमर्स में ही आपकी ग्रेजुएशन कंप्लीट होनी चाहिए, then you are eligible to apply for this overall, ठीक है ना।
यहाँ भी हाइट का क्राइटेरिया सेम टू सेम है। तो ये थी इन्फॉर्मेशन जो मुझे बतानी थी, क्वालिफिकेशन, अपॉर्चुनिटी, एज, हर चीज़ अब क्लियर है। बिना देरी किए जो भी रिजल्ट होगा दैट इज़ ओके, बट मुझे लगता है आपको नेक्स्ट प्रिपरेशन में लग जाना चाहिए बिना देरी किए। आप क्लियर कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं दोनों ही केस में, क्योंकि आपको अगला Exam अगस्त में तो देना ही देना है। तो बिल्कुल एनी डाउट्स, बिल्कुल ये मेरा पर्सनल व्हाट्सअप नंबर है nine six nine six two three double zero double three और कंपनी का होता है nine six nine six double two double zero double two. तो दोनों ही पॉइंट पे आप क्वेरी कोई भी हो तो ज़रूर मेंशन करिए, मैं आपके हर प्रश्न का जवाब दूंगा, कॉन्फिडेंट करूंगा। और एग्जैक्टली मैं चाहूँगा कि देश में ज़्यादा से ज़्यादा हमारा जो ग्रेजुएट है, जो हमारा बीटेक एस्पिरेंट है, जो कि एग्जैक्टली भटक रहा है और प्राइवेट जॉब सिक्योर है, अगर आप चाहते हैं इंडियन एयरफोर्स में ऑप्शन तलाशना करियर का बेहतर, तो AFCAT एंट्री से अच्छा कुछ हो ही नहीं सकता। साल में दो बार बिल्कुल ट्रांसपेरेंट एंट्री है और एक बेहतरीन लाइफ एक्सपोजर है। तो फिर देरी क्यों, लगिए फटाफट AFCAT के प्रिपरेशन में MKC के साथ, ऑनलाइन एंड ऑफलाइन। किसी भी तरह की क्वेरीज के लिए आप बाकी व्हाट्सअप करिए, हम आपको अपडेट करेंगे। Thank you so much, wish you good luck. जय हिंद, जय भारत।